सो हेलो गाइस, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों यहाँ पे देखेंगे हमारे पास है redmi note 11 mobile, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं। और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ, इस फ़ोन में दोस्तों आप जो है किसी ऐप पर face lock लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे, यही इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। जैसे ओपन होगा नीचे को स्क्रॉल करके आना है, यहाँ पे मिलेगा ऐप्स, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ऐप लॉक का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ टर्न ऑन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप अपना ऐप लॉक पैटर्न या पिन जो इच्छा हो रख सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे पैटर्न है, चेंज पासवर्ड पे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे तो पिन भी लगा सकते हैं। तो हम पैटर्न ही यहाँ पे अपना रखना चाहेंगे, तो एक बार डाल दिया, दोबारा से दोस्तों फिर से वही डाल देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, not now पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब थोड़ा सा वेट करना होगा, यहाँ पे कुछ सेकेंड चलते हुए आपको मिलेंगे। तो सिंपली not now पे क्लिक करना है। यहाँ पे कुछ ऐप्स पे पहले से टिक लगे हैं, चाहें तो इन्हें इन्हीं पर face lock लगा सकते हैं, नहीं तो इन्हें पहले हटा दीजिए, यूज ऐप लॉक पे क्लिक कर लीजिए। और यहाँ पे ये फिंगरप्रिंट बोलेगा तो आप इसे पहले कैंसिल करेंगे। आप सिंपली जिस ऐप पे आपको face lock लगाना है, जैसे यूट्यूब हो गया, गूगल हो गया, और यहाँ पे जैसे प्ले स्टोर है, फेसबुक है, फ्लिपकार्ट है, किसी भी ऐप पर, गूगल ड्राइव, तो इस प्रकार से आप कर लीजिए। उसके बाद में कोने में मिलेगा आपको सेटिंग का आइकन, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे मिलेगा लॉक सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे बीच में आपको लगाना है when device is locked और आफ्टर स्टिंग ऐप, यहाँ पे क्लिक करना है। इससे ये होगा जितनी बार आप ऐप को अनलॉक करने आओगे हर बार आपको face lock लगा मिलेगा, ठीक है। अब नीचे को आना है, यहाँ पे मिलेगा फेस अनलॉक, तो यहाँ पे इसे इनेबल करेंगे। अगर आपने स्क्रीन लॉक face lock लगा के रखा है तो अपना फेस दिखाएंगे, ये ऑटोमेटिक वेरीफाई कर लेगा, यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। अगर आपने face lock नहीं लगाया है तो आप लगा लीजिएगा, सक्सेसफुली आपके ऐप पर face lock लग चुकी है। यहाँ से बैक जाएंगे, आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे आप यहाँ पे पासवर्ड सिक्योरिटी पे क्लिक करेंगे, यहाँ से face lock लगा पाएंगे। तो यहाँ पे जैसे हम बैक आ गए, यहाँ पे ये रहा हमारा प्ले स्टोर, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमारा face lock लगा है। अभी मैं अपना फेस नहीं दिखा रहा हूँ, जैसे अपना फेस दिखाएंगे तुरंत ये हमारा अनलॉक हो जाएगा। तो इस प्रकार से किसी भी ऐप पर आप जो है face lock लगा पाओगे।